की बेटी है आरती राव सिंह, उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात के संकेत जरूर दिए हैं कि आने वाले समय में अगर भारतीय जनता पार्टी हम पर ध्यान नहीं देती है, हमारी मांगों को पूरा नहीं करती, यानी हमें टिकट नहीं देती, तो जाहिर सी बात है वो बगावती। लेकिन मुझे लगता है कि वो कांग्रेस की तरफ रुख कर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त जो कांग्रेस के हालात हैं, लोकसभा चुनाव के बाद से जो परिस्थितियां हैं वो।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। कांग्रेस बनाम भारतीय जनता पार्टी, हरियाणा में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले ये स्थिति उत्पन्न हो चुकी है, जहां कांग्रेस पार्टी का दावा है कि सरकार तो हमारी ही बनेगी और 10 साल के कुशासन को हम खत्म करते हुए नजर आएंगे, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि हम एक बार फिर से सरकार में काबिज होंगे और हरियाणा में nayab singh saini की सरकार बनती हुई नजर आएगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का ये दावा कहीं ना कहीं हरियाणा में धूमिल होता हुआ पार्टी के ही विधायक खड़े करते हुए नजर आ रहे हैं। पार्टी के ही विधायक अब हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलों को बढ़ाने का काम कर रहे हैं। इस साल 3 राज्यों में चुनाव हैं, झारखंड, महाराष्ट्र और हरियाणा। हरियाणा में अक्टूबर के महीने में विधानसभा का चुनाव होना है। इससे पहले टिकट बंटवारे को लेकर जहां भारतीय जनता पार्टी मंथन नहीं कर रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कई विधायक और कई पूर्व विधायक और कई युवा चेहरे इस उम्मीद में हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस बार तो विधानसभा का चुनाव उनके चेहरे पर जरूर लड़वाएगी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जहां कांग्रेस पार्टी पर हमलावर साबित होती हुई नजर आती है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी अपनी अंतर्कलह को सुलझाने में असमर्थ दिखाई दे रही है। ऐसी स्थिति में गुरुग्राम से सांसदी का चुनाव जीतने वाले राव इंद्रजीत जो अपना दुखड़ा गाते हुए नजर आते हैं हरियाणा में कि राव इंद्रजीत को केंद्रीय मंत्री नहीं बनाया गया, राव इंद्रजीत को एक बार फिर से राज्य मंत्री बनाकर छोड़ दिया गया। राव इंद्रजीत जो कहते हुए नजर आए थे कि युवा चेहरे आते हैं, चुनाव सांसदी का लड़ते हैं, जीत जाते हैं और केंद्रीय मंत्री पहली ही बार में बन जाते हैं, लेकिन राव इंद्रजीत के साथ भारतीय जनता पार्टी ऐसा क्यों खिलवाड़ कर रही है, ये आरोप राव इंद्रजीत ने खुद लगाया। इसके साथ ही साथ राव इंद्रजीत की नाराजगी, पंचकुला में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा लिया गया वो फैसला जहां पर कहा गया कि हरियाणा का आगामी विधानसभा चुनाव nayab singh saini के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। नाराजगी राव इंद्रजीत की, नाराजगी anil vij की। अब नाराजगियों के इस दौर का जो चरम है वो विधानसभा चुनाव की सीटों को लेकर भी देखा जा रहा है। अब ये चर्चाएं तेज हो चुकी हैं कि राव इंद्रजीत अब अपनी लड़ाई छोड़कर अब अपनी बेटी के लिए लड़ाई लड़ने की शुरुआत कर चुके हैं। अपनी बेटी आरती राव सिंह के लिए। आरती राव सिंह विधानसभा का चुनाव लड़ना चाहती है, अहिरवाल समाज को विकसित करना चाहती है। तो वहीं राव इंद्रजीत ने 2014 में भारतीय जनता पार्टी से मांग की थी कि उन्हें अपनी बेटी के लिए विधानसभा चुनाव में टिकट चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने परिवारवाद का हवाला देते हुए राव इंद्रजीत की बेटी को टिकट नहीं दिया। आज ये स्थिति है कि राव इंद्रजीत की बेटी चुनौती भारतीय जनता पार्टी को देती है, ये कदम उठाने पर मजबूर हो जाती हैं कि चुनाव तो जरूर लड़ूंगी, चाहे भारतीय जनता पार्टी से, चाहे निर्दलीय या फिर किसी और समर्थन के बलबूते पर। ऐसे में क्या हरियाणा में एक बड़ी तकरार शुरू हो चुकी है? क्या भारतीय जनता पार्टी से राव इंद्रजीत की बेटी आरती राव सिंह बगावत करती हुई नजर आएगी और क्या साथ राव इंद्रजीत देंगे? इस कड़ी में क्या भारतीय जनता पार्टी के कई और विधायक भी छिटकते हुए नजर आएंगे? इससे जुड़े हुए तमाम सवाल कई और बनते हैं और मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी सिराज। सिराज, क्या लगता है हरियाणा में इसी साल चुनाव और आरती राव सिंह जो राव इंद्रजीत की बेटी हैं, उन्होंने चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर कर दी है। चर्चाएं हैं कि आ, आ, महेंद्रगढ़ भिवानी लोकसभा क्षेत्र के अंदर आने वाली अटेली विधानसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहती हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस बार उन्हें टिकट देगी या नहीं देगी ये स्थिति स्पष्ट नहीं है। लेकिन इससे पहले राव इंद्रजीत की बेटी आरती राव ने चुनौती दे दी है। क्या लगता है ये चुनौती भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ेगी?
जी, मुझे लगता है जिस तरीके से राव इंद्रजीत ने कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अपनी जो दुखड़े हैं वो गाए हैं, जाहिर सी बात है कि जो उनकी बेटी है आरती राव सिंह, उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात के संकेत जरूर दिए हैं कि आने वाले समय में अगर भारतीय जनता पार्टी हम पर ध्यान नहीं देती है, हमारी मांगों को पूरा नहीं करती, यानी हमें टिकट नहीं देती, तो जाहिर सी बात है वो बगावती तेवर अपना सकते हैं। और देखिए जिस तरीके से आरती राव सिंह जो बयान दे रही है वो सिर्फ अपने आधार पर नहीं दे रही है, बल्कि वो अपने पिता को परिस्थितियों को देखते हुए और अपने पिता की अनुमति के बिहाफ पर ही दे रही हैं, क्योंकि उनके पिता खुद ये चाहते हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल में उन्हें जगह मिले। खासतौर पर उनका आरोप भी रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में तमाम नए चेहरे आते हैं और कहीं ना कहीं वो मंत्री बन जाते हैं, चुनाव जीत जाते हैं, लेकिन मैं लंबे समय सर लंबे समय से जो है भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा हूं, लेकिन मुझे केंद्र केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली। तो जाहिर सी बात है कि ये एक बड़ा कदम जरूर होगा। और जिस तरीके से आरती राव सिंह ने यह आरोप लगाया है या यूं कहें कि चेतावनी दी है कि कहीं ना कहीं आने वाले समय में मैं अगर भारतीय जनता पार्टी टिकट नहीं देती है तो मैं किसी और के समर्थन से भी चुनाव लड़ सकती हूं। तो जाहिर सी बात है, आप देखिए कि राव इंद्रजीत के संपर्क है वो कांग्रेस पार्टी से रहे हैं और कांग्रेस पार्टी का हिस्सा हुआ करते थे। वो बात अलग है उन्होंने बगावत कर भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा बन गए, लेकिन मुझे लगता है कि वो कांग्रेस की तरफ रुख कर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त जो कांग्रेस के हालात हैं, लोकसभा चुनाव के बाद से जो परिस्थितियां हैं वो बिल्कुल उलट नजर आ रही है। और अभी देखिए भारतीय जनता पार्टी खुल खुद जो है अल्पमत में है और जिस तरीके से भले ही सरकार बचाने में कामयाब रही है, लेकिन मुझे लगता है विधानसभा के चुनाव परिणाम जब आएंगे तो उस समय परिस्थितियां कुछ और होंगी और राव इंद्रजीत और आरती राव सिंह इस बात को बखूबी समझते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के अलावा उनके पास विकल्प के तौर पर कांग्रेस पार्टी है और कांग्रेस पार्टी को अगर अच्छे प्रदर्शन करने हैं तो जाहिर सी बात है कुछ बड़े चेहरों पर दाव खेलना होगा। खासतौर पर देखा जाए राव इंद्रजीत कोई छोटा चेहरा नहीं है। आप देखिए कि तीन बार से वो कहीं ना कहीं कांग्रेस से सांसद रहे हैं, तीन बार भारतीय जनता पार्टी से, तो मुझे लगता है कि इन तमाम परिस्थितियों को देखते हुए अब कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी जो है उनकी बेटी को मौका दे सकती है अगर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट नहीं देती है आरती राव सिंह को। तो
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ा दाव खेला जा रहा है कि अगर भारतीय जनता पार्टी ने टिकट नहीं दिया तो कांग्रेस पार्टी एक बड़ा ऑफर आरती राव सिंह को जरूर देती हुई नजर आएगी। आरती राव सिंह से पहले आपको ये बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में यहाँ पर निर्दलीय विधायक भी मौजूद थे और निर्दलीय विधायकों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी से तीन निर्दलीय विधायकों ने अपना समर्थन वापस ले लिया। एक और निर्दलीय विधायक थे पृथला से नैनपाल सिंह रावत, उन्होंने भी अपना समर्थन भारतीय जनता पार्टी से ले लिया। और पूर्व विधायक की एक बड़ी मांग आरती राव सिंह की तरह ही देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि राव नरबीर सिंह बादशाहपुर से टिकट चाहते हैं। 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने उनका टिकट यहां से काट दिया था, उन्हें यहां से टिकट नहीं दिया, लेकिन अब यही विधायक चुनौती दे रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी को टिकट देना ही पड़ेगा, बादशाहपुर से नहीं देते हैं तो मैं बगावत करने के लिए तैयार हूं। जहां बहुमत साबित करते हुए भारतीय जनता पार्टी एक वक्त पर नजर आ रही थी, वही भारतीय जनता पार्टी अपने विधायकों को बचा नहीं पा रही है। ऐसी स्थिति में कांग्रेस पार्टी से ऑफर आता है तो राव इंद्रजीत की बेटी जरूर चुनाव लड़ती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि 2013 तक राव इंद्रजीत कांग्रेस पार्टी का हिस्सा रहे। 2014 में बात करें तो राव इंद्रजीत भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा बन गए। 2014, 2019 और 2024 में भारतीय जनता पार्टी को गुरुग्राम से चुनाव जिताया, लेकिन आज यही राव इंद्रजीत भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलों को खड़ा करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूं सिराज की, क्या भारतीय जनता पार्टी के कई और विधायक भी बगावत करते हुए नजर आ सकते हैं? और क्या इस कड़ी में अंबाला से अगर anil vij का भी टिकट कटता है तो क्या anil vij भी नाराजगी जाहिर कर सकते हैं? छह बार के विधायक हैं, मांग मुख्यमंत्री के नेतृत्व में थी कि उन्हें भी उतारा जाए, लेकिन nayab singh saini के जरिए ही ये दो दिग्गज चेहरे नाराज होते हुए नजर आए। क्या लगता है इस कड़ी में anil vij विधायकों संख्या बड़ी बगावत कर सकते हैं?
जी, मुझे लगता है जिस तरीके से anil vij लगातार भारतीय जनता पार्टी के समक्ष चुनौतियां पेश कर रहे हैं और लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में असमंजस की स्थिति बन रही है। और खास तौर पर देखा जाए तो लोकसभा चुनाव के बाद से ही भारतीय जनता पार्टी चाहे वो महाराष्ट्र की बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें या फिर हरियाणा की बात करें, यहाँ पर फंसते हुए नजर आ रही है। और भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें उनके सहयोगी दल भी बढ़ाते हुए नजर आए। आप देखिए जेजेपी ने उनसे समर्थन वापस ले लिया और जाहिर सी बात है ये समर्थन कहीं ना कहीं कांग्रेस के साथ जाएगा। अब आने वाले समय में कांग्रेस हरियाणा की सबसे बड़ी पार्टी है, वहां पर आम आदमी पार्टी भी चुनाव लड़ रही है। हालांकि देखना होगा कितनी सफलता पाती है कितनी नहीं। लेकिन जिस तरीके से anil vij लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, लगातार खुद को एक बड़े नेता के तौर पर पेश कर रहे हैं, जाहिर सी बात है भारतीय जनता पार्टी को इस बात की खबर जरूर है कि आने वाले समय में कुछ बड़ा ब-, अ, कह सकते हैं उलटफेर देखने को मिल सकता है। और पहले से ही ये घोषणा करना, देखिए कि मध्य प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़ या फिर राजस्थान में जब, अ, विधानसभा चुनाव थे उस वक्त भारतीय जनता पार्टी ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला था और वो अंतरकलों को बचाने के लिए कि कहीं ना कहीं बगावती तेवर जो है वो नेता ना अपना ले, खासतौर पर शिवराज सिंह चौहान या वसुंधरा राजे, इसीलिए कहीं ना कहीं चुनाव से पहले सीएम चेहरा घोषित नहीं किया गया। लेकिन यहाँ पर, अ, पहले ही कह, कह दिया गया है कि, अ, जो nayab singh saini है उनके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। तो इससे मुझे लगता है और ज्यादा अब जो माहौल है वो खराब होता हुआ नजर आ रहा है।
देखिए, अब बिल्कुल यही देखना होगा कि विधानसभा चुनाव से पहले क्या भारतीय जनता पार्टी फंसती हुई नजर आएगी, क्या राव इंद्रजीत, राव इंद्रजीत की बेटी आरती राव सिंह और क्या anil vij इस कड़ी में भारतीय जनता पार्टी को और भी ज्यादा चुनौतियां देते हुए नजर आएंगे? क्या ये चुनौतियां भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ेंगी? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहे SPN9NEWS। धन्यवाद।